Books That Speak में आप सभी का स्वागत है। शहनशाही सुरंग आखिर कैसे बनी, इसका राज जानने के लिए आपको सुननी होगी ये कहानी। शहनशाही सुरंग कहानी लिखी है इश्तियाक अहमद, चित्रांकन नीरद, प्रकाशन प्रथम एजुकेशन फाउंडेशन। कहानी सुना रही है असावरी दोशी। चमड़ी को झुलसा देने वाली गर्मी थी। जंगल मैदान, खेत खलिहान सब सूख चुके थे। दरख्तों पर पत्ते नहीं, जमीन में नमी नहीं। दूर दूर तक कोई तालाब, कोई कुआं, कोई पोखर नहीं जिसमें पानी की दो बूंदें भी नजर आ जाए। ऐसे में एक घुड़सवार सूखे कंठ और तमतमाते चेहरे के साथ पानी की एक बूंद के लिए इधर उधर भटक रहा था। उसका और उसके घोड़े का पसीना एक साथ जमीन पर टपकता और तुरंत भाप बन जाता। उसका घोड़ा भी प्यास से बिलबिला रहा था, मगर पानी का कहीं नामो निशान तक नहीं था। अचानक दूर से सिर पर मटका लिए एक औरत आती दिखाई दी। सवार ने तुरंत घोड़े को एड़ लगाई। पास पहुंचकर औरत से विनती की कि उसे थोड़ा पानी पिला दे। औरत को उसका चेहरा देखकर दया आ गई। उसने मटका सिर से उतारा और सवार अपनी अंजुली में गिरते पानी को गट गट हलक में उतारता चला गया। पानी गले के नीचे उतरा तो जान में जान आई। होश संभाला तो औरत से पूछा, इस वीरान जंगल में क्यों आई हो? कौन हो? क्या करती हो? दूध बेचती हूँ। उधर पहाड़ के पीछे पानी लेने गई थी। उस औरत ने दूर एक पहाड़ की ओर इशारा किया। सवार ने कहा, तुमने मेरी जान बचाई है, मांगो, क्या मांगती हो? औरत ठटाकर हंस पड़ी और बोली, अरे वाह, अभी तो दो बूंद पानी के लिए छटपटा रहे थे, कंठ भीग गया तो जैसे राजा बन गए। जाओ यहां से पूरब चले जाओ, उधर एक कुआं है, अपने घोड़े को थोड़ा पानी पिला दो। सवार जिद करने लगा कि उसे कुछ मांगना ही पड़ेगा। औरत ने पीछा छुड़ाने के लिए कहा, कुछ करना ही चाहते हो तो एक काम करो, इस निर्मोही पहाड़ के सीने को चीर कर एक सुरंग बनवा दो। पानी के लिए मेरे गांव की औरतों को दो बार इस पथरीले पहाड़ पर चढ़ना उतरना पड़ता है। ये कहकर वो आगे बढ़ गई। घुड़सवार भी पूरब की ओर चल पड़ा।
अगले दिन पानी लेने औरत उस जगह से गुजरी तो देखती क्या है कि बहुत सारे मजदूर पहाड़ को खोद रहे हैं। औरत ने एक मजदूर से पूछा, भैया, ये पहाड़ क्यों खोद रहे हो? मजदूर ने जवाब दिया, Badhshah सलामत का हुक्म है। Badhshah सलामत का हुक्म? हाँ, कल वो इधर से गुजर रहे थे, वो भी प्यासे थे और उनका घोड़ा भी, मगर कहीं पानी नहीं मिला। भला हो एक औरत का जिसने अपने मटके से उन्हें पानी पिलाया। अच्छा, तो वो घुड़सवार खुद Badhshah सलामत थे। औरत मन ही मन झेप गई। उसने सोचा कम से कम नाम तो पूछ लिया जाए। आ, अपने Badhshah सलामत का नाम क्या है भैया? मजदूर ने पल भर के लिए हाथ रोका, उसकी ओर हैरत से देखा और बोला, शेर शाह सूरी। और क्या? मजदूर ने फिर फावड़ा चलाना शुरू कर दिया। वो सुरंग आज भी मौजूद है और उसकी ये कहानी भी। तो ये थी कहानी Shahenshahi Surang की। तो और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए Books That Speak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।